नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे यहाँ पे निफ्टी क्या इक्कीस हज़ार को टच करेगा और कल जैसा कि बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है तो कल क्या यहाँ पे वॉलेटिलिटी दोबारा से देखने को मिलेगी, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले ग्लोबल मार्केट देख लेते हैं। ग्लोबल मार्केट में अगर आप देखोगे तो एक कह सकते हैं एक अच्छे मूव के बाद थोड़े से हॉल्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो नैस्डैक आपको यहाँ पे थोड़ा सा अब आपको थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है, क्योंकि कल भी ये अराउंड ढाई डेढ़ सौ पॉइंट गिर के बंद हुआ था और आज भी जो Futures हैं वो करीब सौ पॉइंट नीचे दिखा रहे हैं। ठीक है, तो कह सकते हैं ग्यारह परसेंट के मूव के बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है, बट स्टिल यहाँ पे कह सकते हैं कि अभी ये एक अच्छी कंडीशन में ही है जब तक पंद्रह हज़ार पाँच सौ के नीचे नहीं जाता है। ठीक है, अब अपने मार्केट को देख लेते हैं। तो यहाँ पे अब आप देखोगे तो यहाँ पे सबसे पहले देखो निफ्टी और बैंक निफ्टी। कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है तो जाहिर सी बात है अगर आप निफ्टी देखोगे तो कंटिन्यूसली यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो ये नॉन स्टॉप ये ब्रेकआउट लेवल था, यहाँ से ब्रेकआउट हुआ और फिर यहाँ से अप्रॉक्सीमेशन अगर देखा जाए तो पाँच परसेंट का मूव आ चुका है। अगर कल भी एक गैप अप ओपनिंग देखने को मिलती है तो चांसेस थोड़े से बन सकते हैं, थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा। इस टाइप की जैसे ये थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आई और फिर रिकवरी आई, तो इस टाइप की आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। अगर ऑप्शन चेन डाटा के हिसाब से देखा जाए तो यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है जो इक्कीस हज़ार है, अगर हम इसको एक्सपेक्टेशन में डालें कि इक्कीस हज़ार आ सकता है तो फ़िलहाल तो यहाँ पे पुट साइड पे दस लाख का ओपन इंटरेस्ट है, कॉल साइड पे ऑलमोस्ट एक करोड़ का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो इक्कीस हज़ार से पहले है बीस हज़ार नौ सौ, बीस हज़ार नौ सौ पे भी आपको चौदह लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अगर कल मार्केट बीस हज़ार नौ सौ को होल्ड कर जाता है तो फिर चांसेस बन सकते हैं कि इक्कीस हज़ार आपको निफ्टी की एक्सपायरी में देखने को मिल सकता है। बट यहाँ पे ऊपर के लेवल पे थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना ही है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। बाइंग में अगर आपके पैसे बन रहे हैं बहुत अच्छी बात है। अगर यहाँ पे ऊपर के लेवल पे कोई भी बड़े महँगे ऑप्शन बाय मत कर लीजिएगा, क्योंकि अब ऑलरेडी ऑप्शन स्ट्रेच हो चुके हैं। अब थोड़ी सी भी यहाँ पे कह सकते हैं प्रॉफिट बुकिंग और ऑप्शन के प्राइस तेज़ी से गिर जाएंगे। जैसे अगर आज के केस में भी देखोगे तो आपको यहाँ पे देखो, अगर मैं यहाँ पे मान लीजिए बीस नौ सौ की कॉल देखते हैं, ठीक है, बीस नौ सौ की कॉल हम देखते हैं, बीस नौ सौ की कॉल इसके चार्ट पे गए तो आपको देखने को मिलेगा। देखो ठीक है, आज है आपकी पाँच तारीख। मॉर्निंग में इसने काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया, ऑलमोस्ट आपका 81 तक गई, फिर ये गिर गई और 40 तक आ गई थी। उसके बाद आप देख रहे हो सिर्फ 70 तक गई है, जबकि निफ्टी अगर आप कंपेयर करोगे निफ्टी ने ऑलमोस्ट हाई बना दिया था, ठीक है ना। तो ये चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि हो सकता है कि आप कॉल खरीद के बैठे हो, मार्केट ऊपर जा भी रहा हो बट प्रीमियम नहीं बढ़ रहा हो, तो इस पॉइंट को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। दूसरी चीज़ है बीस हज़ार नौ सौ की कॉल सत्तर रुपये के हिसाब से मेरे हिसाब से काफ़ी महंगी है, अगर लिटरली मैं बोलूँ, क्योंकि दो दिन है आपके, कल और परसों। अगर यहाँ पे कोई इसको सेल करता है तो उसको अगर देखा जाए तो इक्कीस हज़ार पे एक्सपायरी होती है, तब जाके उसको तीस पॉइंट का लॉस है। तो एक कह सकते हैं काफ़ी अच्छा प्रीमियम है सेलर के बिहाफ पे, इसीलिए आपको ऊपर के लेवल पे ये थोड़ा बहुत प्रेशर ज़रूर देखने को मिल सकता है, क्योंकि सेलिंग पॉइंट ऑफ व्यू से ये प्रीमियम काफ़ी अच्छा है सेलर के लिए, क्योंकि अगर बीस हज़ार नौ सौ के आसपास भी निफ्टी रुक जाता है या इवन मैं कहता हूँ इक्कीस हज़ार पे भी एक्सपायरी होती है तो भी ये तीस पॉइंट उसको लॉस दे के जाएगी। तो अगर वो डबल का स्टॉप लॉस लेके भी चलता है तो काफ़ी अच्छा प्रीमियम है ये, हो सकता है आपको थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे देखने को मिल सकती है। अब यहाँ पे चलते हैं देखो चार्ट पे। चार्ट पे अगर आप देखोगे तो सिंपल सी चीज़ है, बैंक निफ्टी आपका आज हॉल्ट करता हुआ दिखाई दिया। मॉर्निंग में एक मोमेंट आया, मोमेंट के बाद आपने यहाँ पे बैंक निफ्टी हॉल्ट किया है। यहाँ से आप चाहो तो ये एक ट्रेंड लाइन मार्क कर लो, ठीक है। जब तक इस ट्रेंड लाइन के ऊपर सस्टेन कर रहा है तो पॉजिटिव है, ठीक है। और आप चाहो तो यहाँ से भी एक इस तरीके से मार्क कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे इसने ब्रेकआउट देने की कोशिश करी थी बट ब्रेकआउट सस्टेन नहीं हो पाया, दोबारा इस चैनल के अंदर नीचे आ गया है। तो एक पॉइंट ध्यान में रखना, ये एक गैप है, ठीक है, ये गैप सबसे पहले फिल हो सकता है। ऊपर के लेवल पे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हम ये एक रेजिस्टेंस की तरह एक्ट करेगा, तो इसके ऊपर निकलेगा तो हम बाय करके काम कर सकते हैं। जब तक इसके ऊपर नहीं निकलेगा तब तक मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेशन कर सकता है। आज ज़्यादातर इसने ऑलमोस्ट बारह बजे के बाद एक नैरो रेंज के अंदर कामकाज किया है, तो मॉर्निंग में हो सकता है एक ऊपर का मूव आ जाए, उसके बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, यानी सेम तरीके का पैटर्न आपको बनता हुआ दिखाई दे सकता है कि ऊपर की तरफ मूव आ जाए फिर प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, या फिर नीचे की तरफ मूव आ जाए और फिर बाइंग आ जाए। तो इस तरीके की वॉलेटिलिटी आपको कल देखने को मिल सकती है बैंक निफ्टी में। निफ्टी के लिए अगर देखा जाए तो ऑलमोस्ट लाइफ टाइम हाई पे चल रहा है, तो यहाँ पे आप देखो ये मल्टीपल गैप्स, ये एक गैप बना हुआ है, ठीक है, अगर आप सॉरी, ठीक है ना, ये एक गैप है, ये गैप है, इवन यहाँ पे भी एक छोटा सा गैप है और ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छा स्ट्रेच हो चुका है। तो अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना है, क्योंकि यहाँ पे क्या है थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, क्योंकि काफ़ी अच्छा चल चुका है, ठीक है। जिसने इस रनअप में अगर प्रॉफिट कमा लिया है अच्छा खासा, या फिर अगर उसको लगता था कि मार्केट ऊपर जाएगा और मेरी लॉन्ग पोजीशन थी, मैंने प्रॉफिट बना लिया है, तो अपने प्रॉफिट को यहाँ पे अब संभालने की ज़रूरत है यहाँ पे, यानी क्योंकि यहाँ पे क्या है अभी तक आप बाय कर रहे थे, पैसे बन रहे थे, अब यहाँ पे थोड़ी बहुत भी प्रॉफिट बुकिंग आएगी और आपने कहीं हायर साइड पे बाय कर लिया तो आपके पैसे जा भी सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पे अलर्ट रहने की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ पे आप अलर्ट रहिए थोड़ा सा, क्यों रही है? क्योंकि अब थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे देखने को मिल सकती है, जैसे यहाँ पे ये देखने को मिली थी, ठीक है। सेम इस टाइप की प्रॉफिट बुकिंग हो सकता है थोड़ी सी डीप भी जा सकती है, क्योंकि मार्केट बहुत ऊपर हाई पे है। जिस तरह से आज मिड कैप में थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, सेम चीज़ निफ्टी में भी देखने को मिल सकती है। और जाहिर सी बात है कल बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है, परसों निफ्टी की एक्सपायरी है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे थोड़ी बहुत आपको होप रहेगी। बाकी बाइंग के लिए आप बाय कर सकते हो कहीं पे भी जहाँ पे आपका मन करे। फिलहाल मेरा तो मन नहीं है बाय करने का, बट आपका मन कर सकता है जहाँ पे आपको ठीक लगे अपनी एनालिसिस के हिसाब से वहाँ पे आप बाय कर सकते हो। मैं शॉर्ट करने के लिए नहीं बोल रहा, बट ये कह रहा हूँ कि अलर्ट रहिएगा थोड़ा सा। अगर कोई अपॉर्चुनिटी मिलती है सेलिंग की तो आप ज़रूर सेल कर लीजिएगा, ठीक है ना, ये ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ठीक है। बैंक निफ्टी हो गया, निफ्टी हो गया आपका, ग्लोबल मार्केट मैंने ऑलरेडी आपको बता दिए हैं, ठीक है। थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे देखने को मिल रही है, तो देखते हैं यहाँ पे ये इसी लेवल से रिबाउंड करेंगे या फिर ये दोबारा से नीचे की तरफ जाएंगे। एक चीज़ ध्यान में रखना, जब तक डाउ जोन्स छत्तीस हज़ार के ऊपर कामकाज कर रहा है तब तक कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इसके हो सकता है यहाँ पे ये एक दो दिन के बाद दोबारा से ब्रेकआउट दे सकता है, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।